अच्छा जी, ये है मेरे हैंड में पासपोर्ट और टिकटें, ठीक है। पापा ने कल उत्थे दिल ही लगता। बाकी कुछ हमारे रिश्तेदार बहुत बोल रहे हैं जी, फिर जा रहे फिर जा रहे, बंदा पैसे से नहीं जाता।
हैं लिप्टन टी के, ये 25 का एक बैग होता है। हुकूमत वाले को पाकिस्तान ਨੂੰ ਰਿਲੈਕਸੇਸ਼ਨ ਦਿਓ। ਇੰਡੀਆ ਦੇ 22 ਰੁਪਏ ਦੇਣ ਤੇ 1 ਰਿਆਲ ਆਵੇ ਤੇ ਅਸੀਂ 75 ਰੁਪਏ ਦਈਏ ਤੇ 1 ਰਿਆਲ ਆਵੇ। ਇੰਨਾ ਜ਼ੁਲਮ ਨਾ ਕਰੋ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਤੇ।
पाकिस्तान।
और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। Welcome back हो गया जी आपका एक और बड़े ही मजेदार किस्म के व्लॉग में।
अब ये आलाई रब्बी कुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे। अस्सलाम वालेकुम वीवर, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है?
भाई चले हो किते?
हाँ जी, ALLHUMDULILLAH ALLHUMDULILLAH, आपकी दुआओं से अल्लाह पाक ने अपने घर की ज़ियारत नसीब की है और
माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
कर 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह।
हम जा रहे हैं जहाज पे मदीना।
जास्ते जाइए।
अच्छा जी, जहाज से इन्हें साइकिल ते जाना, मैं जहाज से जाना इंशाअल्लाह ताला।
अच्छा जी गाइस, आज हम पापा की करने लगे हैं पैकिंग, ठीक है। इनके माशाल्लाह एक दो दिन ही रह गए बस जाने के। जब तक आपका ये व्लॉग देखेंगे शायद ये चले गए होंगे।
और रमज़ान शरीफ ALLHUMDULILLAH मदीना मुनव्वरा और मक्का शरीफ में अल्लाह के घर बैतुल्लाह में गुजारने जा रहे हैं।
तो अच्छा जी, ये है मेरे हैंड में पासपोर्ट और टिकटें, ठीक है। आप सोच रहे होंगे आप दो हैं, साथ भाई साडी अम्मी जान भी जा रही है। साडे पापा ने कल उत्थे दिल ही लगता।
ये ALLHUMDULILLAH मैं और मेरी वाइफ दोनों जा रहे हैं।
अच्छा बात ऐसे है कि जैसे कि आपने हमारे पिछले व्लॉगों में देखा है कि पापा ने मुझे दी थी गाड़ी गिफ्ट, इनकी थी 28 फरवरी को एनिवर्सरी। हम सब बहन भाइयों ने मिलकर इनको उम्रे का गिफ्ट दिया है रमजान का। पापा की बड़ी देर से ख्वाहिश थी कि रमजान में उम्रे पे मैंने जाना है। 2018 में रमजान में गए थे, उसके बाद अल्लाह ने 5 साल बाद दोबारा बुलाया अपने घर और फिर रमजान में जा रहे हैं। ये हम सब बहन भाइयों ने कुछ पैसे जोड़े हुए थे, बाकी कुछ अब्बू ने डाले हैं, तो इनको भेज रहे हैं जी अल्लाह के घर।
ये ALLHUMDULILLAH आपकी दुआओं से मैं मदीने जा रहा हूँ। आपने मेरे हक में दुआ करनी है और मैंने अपने तमाम वीवर देखने वालों के लिए इंशाल्लाह वहाँ पे जाके दुआएं आपके लिए करनी है।
चले जी, आज हमारा व्लॉग
और इंशाल्लाह ये रमज़ान जो गुजार रहा हूँ मदीना और मक्का शरीफ में, यहाँ पर लाखों करोड़ों लोगों का इज्तिमा है और अल्लाह पाक अपने घर में लोगों की दुआओं को कबूल करते हैं। और वहाँ पर करोड़, 1.25 करोड़, 1.5 करोड़ के करीब अब जो ये रमज़ान है, इस रमज़ान में तकरीबन इतने लोग होंगे और उनकी मौजूदगी अल्लाह पाक के घर में और दुआएं आप सब के लिए हम करेंगे।
बाकी कुछ हमारे रिश्तेदार बहुत बोल रहे हैं जी फिर जा रहे फिर जा रहे, बंदा पैसे से नहीं जाता, अल्लाह का बुलावा आए तो फिर ही जाता है। पैसे से अगर जा सकते तो आप खुद ही चले जाते, पैसे से नहीं जा होता, ठीक है।
बेशक ये हकीकत है बात। मैं माशाल्लाह चौथी बार जा रहा हूँ और 15 में मैंने हज किया, 16 में मैंने रबी अव्वल किया बच्चों के साथ, 18 में रमज़ान किया और माशाल्लाह 5 साल बाद फिर अल्लाह पाक ने मुझे बुलाया। ये हकीकत है, बंदा पैसों से वहाँ पर नहीं जाता।
अच्छा जी, आज हमारा व्लॉग है जी पैकिंग का, ठीक है। पापा की सारी जो पैकिंग है वो करनी है, जो मेन चीजें हैं। माशाल्लाह काफी एक्सपीरियंस हो गया, 3-4 बार हुए हैं, तो आज हम आपको भी बताएंगे क्या मेन चीजें होती है साथ ले जाने वाली, जो पहले बार बंदा जाए उसको कुछ आइडिया हो जाए आज का हमारा व्लॉग देख के, ठीक है।
चलें जी, अब हम पैकिंग का आगाज़ कर रहे हैं माशाल्लाह। और ये देखें, मैंने अपने सूट लिए हैं, 5 और 6 सूट हैं जो साथ मैं लेके जा रहा हूँ।
दिखा दे।
और ये वॉशिंग वेयर हैं, सारे के सारे वॉशिंग वेयर हैं। वहाँ पे गर्मी होती है, गर्मी के लिहाज से ये ज़्यादा वॉशिंग वेयर काम आएंगे। इस्त्री करना भी आसान होते हैं, इस्त्री में भी काम आ जाते हैं, ईजीली इस्त्री हो जाती है। और 2 एहराम मैंने लिए हैं, एहराम मैंने 2 लिए हैं ALLHUMDULILLAH। ये मेरे हज का एहराम भी है और मैं हर साल इसे यूज़ भी कर रहा हूँ और इस बार भी ये यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है।
हर साल नहीं हर बार।
हाँ यार, वही गल हो गई। अच्छा जी,
अल्लाह बुलावे हर साल।
ये 2 एहराम की चादरें इसमें हैं और 2 चादरें मेरी उस बैग में हैं कि जब मैं लाहौर जाऊंगा तो वहाँ पर मैंने उम्रा की नीयत करनी है।
दिखा दे वो भी जरा।
जब मैंने उम्रा की नीयत करनी है तो उस वक्त ये यूज़ करनी है चादरें, ठीक है।
ठीक हो
ये 2 चादरें मेरी एहराम की हैं जो मैंने लाहौर जाके इनको यूज़ करना है। ये मेरे हैंड कैरी में हो गए। और इसके बाद सूट हो गए, एहराम हो गए। और इसके बाद एक मैंने टावल लिया है, एक मैंने टावल लिया है अपने यूजिंग के लिए, ठीक है, रेड कलर का।
रेड कलर
अच्छा जी, और इसके बाद मेरी ये बनियान है, इस तरह एक मैंने काम किया है, ये आपके लिए भी इजीली है, मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने क्या किया है। बनियान में मैंने इस तरह पॉकेट लगवाई है, ये पॉकेट लगाई है, अंदर आएगी।
पूरी पकड़े जरा ऊपर से भी।
इसमें आपको एक ज़्यादा अच्छा मशवरा यह है कि वहाँ पर भी चोर होते हैं और जो आपकी जेब को काट लेते हैं, इससे बचने के लिए मैंने ये पॉकेट इस्तेमाल किया ऊपर इसके ना बनियान के ऊपर, ठीक है जी।
ठीक हो गया।
और ये मैंने 5-6 सूट लिए हैं और उसके साथ 5-6 ही बनियान का यूज़ किया मैंने, ठीक है जी। और ये मेरी सॉक्स वगैरह हैं, ठीक है, सॉक्स लिए हैं। जब इंसान सफ़ा मरवा करता है ना तो नीचे बहुत ज़्यादा ठंडक होती है और पाँव के नीचे जब आप नंगे पाँव चलते हैं तो उस पे अगर जराब का इस्तेमाल करें तो फिर पाँव के नीचे जो चुंडियाँ वड्डी जाती ना वो नहीं वड्डियाँ जाती, हवा वाला, ठीक है।
वाला ये हज बार भी लिया था।
ये कहीं भी अगर ज़रूरत पेश आए तो बंदा ये यूज़ कर सकता है, ये भी अच्छी चीज़ है। ये सारा मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि माशाल्लाह मैं तो चौथी बार जा रहा हूँ अल्लाह के हुक्म और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलावे पे, और अल्लाह आपको भी बुलाए, बार बार बुलाए। तो ये मैं सारा कुछ आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि पहले जाने वाले बंदे को थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाए। अच्छा, ये एक टोपी भी मैंने ली है, वहाँ 10 रियाल 15-20 रियाल की होती है, लेकिन ये वहीं की है जो मैं पहले लेके आया था हज पे, तो ये अभी तक मैंने संभाली हुई है, ये भी साथ लेके जा रहा हूँ। अब इसके बाद जो मेन चीज़ है वो है कॉफ़ी, चाय। ये चाय का मैं हज पे ही लिया था, अभी तक मैं इसको यूज़ करता हूँ अपने साथ। ये कैटल लेके जा रहा हूँ, ठीक है। ये इसका स्विच वगैरह आ गया, ठीक है। और उसके बाद ये शाशे हैं लिप्टन टी के, ये 25 का एक बैग होता है, जितने दिन हो उस हिसाब से आप ले लें। मैंने 200 शाशे लिए है, तो ये वहाँ पे 5 रियाल का एक कप मिलता है। तो अगर आप अपने लिए 2 टाइम की चाय बनाएं और आपके साथ फैमिली भी हो तो यह काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाता है, लिहाजा ये मैंने यहीं से लेके जा रहा हूँ। कैटल भी मेरे पास है और टी बैग भी मेरे पास है, और इसके साथ मैंने एवरीडे दूध भी लिया है और इसके साथ एक और टी मिल्क लिया है जो हाफ KG का है, ये 1 kg का है, ठीक है जी। और इसके साथ कॉफ़ी के 2-4 शाशे लिए हैं, कहीं अगर दिल करे तो बंदा काफ़ी यार पी लवे, गर्मी होती है लेकिन जब बंदा थकावट हो जाती है ना तो थकावट में ये शाशे आप यूज़ कर सकते हैं।
वैसे गर्मी होती है उधर बहुत ज़्यादा।
उसके बाद ये मैंने 1 किलो चीनी ली है, 1 किलो शक्कर ली है, ये 2 चीज़ें भी मेरे साथ जाएंगी।
ये वैसे ले जाने की जरूरत नहीं थी, शुगर है।
अच्छा जी, उसके बाद चाट मसाला भी लिया है, कोई चीज़ ऐसी होती है जिस पे डाल के खाने को दिल करे, ठीक है।
अल बैग में पा के खाना।
और इसमें नमक है और काली मिर्च है, और ये मैंने बिस्कुट लिए हैं कि चाय के साथ अगर कुछ ना हो तो रमज़ान है, रमज़ान के बाद खाने पीने के बाद अगर कहीं ज़रूरत पेश आए, कोई चीज़ ना मिले तो बंदा इससे अच्छा खासा गुजारा कर सकता है। क्योंकि रियाल जो है इस वक्त 75 रुपीज़ का है एक, और अगर वहाँ पर आप एक बोतल ड्रिंक लेते हैं तो वो समझ लें आपने 5 रियाल की ली, और पाकिस्तानी 375 रुपया यार बन जाता।
दिखा दे लोगों को।
बड़े पैसे है यार, पाकिस्तानी रुपए ਦੀ ਆਨੇ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਈ। ਉਹ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹਕੂਮਤ ਵਾਲਿਓ, ਕੋਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਰਿਲੈਕਸੇਸ਼ਨ ਦਿਓ। ਇੰਡੀਆ ਦੇ 22 ਰੁਪਈਏ ਦੇਣ ਤੇ 1 ਰਿਆਲ ਆਵੇ, ਤੇ ਅਸੀਂ 75 ਰੁਪਈਏ ਦਈਏ ਤੇ 1 ਰਿਆਲ ਆਵੇ। ਇੰਨਾ ਜ਼ੁਲਮ ਨਾ ਕਰੋ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਤੇ।
पाकिस्तानी अमीर है ना।
ਤੇ ਇਹ ਬਿਸਕੁਟ ਵਗੈਰਾ ਹੈ, ਇਹ ਚਿਹਰਾ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸੇ ਵਕਤ ਪਸੀਨਾ ਵਗੈਰਾ ਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਦੇਖੋ ਵਾਈਪਸ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਾਲ ਇੱਕ ਤਰਤੀਬ ਨਾਲ ਰੱਖ ਦੇਵਾਂ। Body spray, lotion, shampoo, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ sun block, rose water, skin ਦਾ ਵੀ ਯਾਰ ਉੱਥੇ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਸਮ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ।
Sun block video not sponsor
ਪੌਂਡ ਦਾ ਫੇਸ ਵਾਸ਼ ਲਿਆ ਮੈਂ।
कह दो, वीडियो not sponsor
ਹਾਂ, ਇਹ ਨਾਟ ਸਪਾਂਸਰ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵਾਸਤੇ ਸਪਾਂਸਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ।
करना चाहो घर भी दवा।
ਜੇ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਮੈਨੂੰ ਦਵੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਰ ਦਾਂਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸਪਾਂਸਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ। ਬਰਸ਼ ਵਗੈਰਾ, ਇਹ ਕੈਂਚੀ, ठीक है, बड़ी ज़बरदस्त कैंची है।
मेरी रिश्तेदारों ने
सोप, ठीक है, रोल ऑन फादा।
मम्मा ने देख
अच्छा, ये पेस्ट है छोटी, ये मसवाक भी मैंने ली है दो। छोटी आइटम है, मैं इसमें मैंने निकालनी नहीं इसको बाहर।
ऑयल
ये मैंने छोटी छोटी आइटमें ली है जिसमें,
ठीक हो गया।
ठीक है जी।
हाँ जी आगे बताएं जी क्या है जी। ये स्त्री भी है जी, खोल के दिखा दे ये कौन सी है।
हाँ जी, ये इस्त्री मैंने ली है, इम्पोर्टेड है, जो मैंने हैंड कैरी में ली है साथ। और ये मेडिसिन है, ये मेडिसिन काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन इंशाल्लाह आप भी दुआ करें, ये वाइफ की मेडिसिन है, दुआ करें ये यूज़ ना हो वहाँ पर, ये वैसी की वैसी आ जाए और ये मेडिसिन यूज़ ना हो।
ओ अस्तगफिरुल्लाह, या सलाम या सलाम या सलाम।
यस सलाम, आप भी बोल दे यस सलाम। और वो बर्तन,
ये दो प्लेटें लिए हैं बिरयानी खाने के लिए, चिकन पुलाव बिरयानी।
हाँ जी,
ये क्या है?
थैले हैं ये बनाए हमने, और इसमें एक शूज़ का जोड़ा होगा और इसके साथ ये बोतल होगी।
ये बोतल दिखाएं जरा, ये प्लास्टिक की बोतल है, बहुत अच्छी,
ये दो मग हैं, ठीक है, ये एक अदद बोतल है,
2 लीटर की बोतल है।
ये देखें, और ये हम बड़ी बोतल भी घर से लेके जा रहे हैं, पिछली बार की हमने संभाली हुई है आबे ज़मज़म की, ये भी साथ लेके जा रहे हैं। इस वजह से लेके जा रहे हैं कि चलें वहाँ पे रश बहुत ज़्यादा होता है, जब बंदा पानी की ज़रूरत हो तो बंदा भर के ले आता है अपने कमरे में और वहाँ पे आबे ज़मज़म यूज़ कर सकता है। ये भी हम साथ लेके जा रहे हैं। और जी
ये क्या है?
ये एड़ियों के लिए है, ज़बरदस्त चीज़ है ये। और पाँव की एड़ियों में अगर डाल लें तो आपकी एड़ियाँ अगर ख़राब है या दर्द करती हैं तो ये इससे दर्द नहीं करेंगे। ये ज़बरदस्त चीज़ है।
ओके हाँ जी, और कुछ है जी?
और कुछ और आप हैं यार, आप हैं, हम आपके लिए दुआएं करेंगे। आप हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और सारे व्लॉग देखें।
हाँ बाकी गाइस उधर भी व्लॉग आएंगे,
और मज़ेदारी की बात बताऊं, हमारे वहाँ पर जाकर भी रमज़ान के जो व्लॉग हैं, आपने कोई भी व्लॉग नहीं छोड़ना, आपने सारे व्लॉग देखने हैं। जो मेरे व्लॉग देखेगा इंशाल्लाह मैं उसके लिए भी दुआ करूंगा, जो नहीं देखेंगे यार उसके लिए भी करेंगे। हम हजूर की सारी उम्मत के लिए दुआ करेंगे और ख़ुसूसी तौर पे पाकिस्तान के लिए भी दुआ करेंगे और आपके लिए भी दुआ करेंगे और इंशाल्लाह सबके लिए करेंगे।
आप अपने रिश्तेदारों के लिए भी कर देना।
हमने सबको माफ़ किया, आप हमें माफ़ कर दें।
चले जी। हाँ जी, और कुछ है वो छोटे बैग में कुछ आपकी?
बस इसमें ये है और ये बुरखा है मेरी वाइफ का, ज़बरदस्त है।
चलो ये है जी।
उन्होंने भी एहराम जब लाहौर में नियत करनी है तो फिर वो यूज़ करना है। और ये था आज का छोटा सा व्लॉग जो हमने आपके साथ शेयर किया। ALLHUMDULILAH हम आपको दुआओं में याद रखेंगे, आप भी हमें दुआओं में याद रखिए। ये अब बेटे की बारी है। हाँ, ख़ुसूसी तौर पे आप सबको हमारी सारी फैमिली की तरफ से, शहरयार मिर्ज़ा और मिर्ज़ा एजाज़ बेग की तरफ से आपको रमज़ान मुबारक हो। अल्लाह ताला आपको रमज़ान की खुशियाँ दे, बरकतें दे, आप ढेरों इबादतें करने का आपको मौका मिले और आपकी तमन्नाएं अल्लाह पाक पूरी करे। अस्सलाम वालेकुम।
उम्मीद करता हूँ आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। बाकी जब तक आपको ये व्लॉग मिलेगा तो इंशाल्लाह पापा और मम्मा चले गए होंगे। बाकी इंशाल्लाह रमजान के भी व्लॉग आते रहेंगे और सऊदी अरब के पापा उधर से व्लॉग मुझे भेजेंगे, मैं इधर फिर उसकी सेटिंग करके एडिट करके आप लोगों तक पहुंचाता रहूंगा। उम्मीद करता हूँ आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा, पसंद आया। अगर आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा, पसंद आया, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। ओके, अल्लाह हाफिज, बाय।